हाँ जी, नमस्कार, आप सभी का स्वागत है मेरे प्यारे से चैनल Knowledge With Harshit में। जिससे कि आप थंबनेल देख ही सकते हैं, Haryana board परीक्षा 2023 जो है वो आपकी कब से जो है वो Haryana board march 2023 में एग्ज़ाम आपके स्टार्ट करेगा दसवीं और बारहवीं क्लास के, और कब दसवीं और बारहवीं क्लास की डेट शीट आएगी, सारा कुछ हम आपको इस वीडियो में जो है वो आपको डिटेल से एक्सप्लेन करेंगे। उससे पहले अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि Haryana board की हर अपडेट जो है वो टाइम टू टाइम पर मैं अपने चैनल पर सबसे पहले प्रोवाइड करता रहता हूं। तो आप चैनल को भी जो है वो मेरे ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए अब ज़्यादा समय व्यर्थ न करते हुए सीधा वीडियो की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले आप मैं आपको कुछ दिखाना चाहता हूँ। आप जो कैलेंडर आपकी स्क्रीन पर देख सकते हैं, स्क्रीन पर आपको कैलेंडर दिख रहा होगा मार्च का, तो इसमें जो है वो साफ दिख रहा है कि आपके एग्ज़ाम जो है वो तीन मार्च से, हाँ जी, जो आपके एग्ज़ाम हो वो तीन मार्च दिन शुक्रवार से जो है वो 99% चांस, हाँ जी मैं 99% चांस कहता हूँ कि आपके एग्ज़ाम जो है वो तीन मार्च से जो है वो शुरू हो सकते हैं। तीन मार्च से, क्योंकि हरियाणा विद्यालय शिक्षा बोर्ड जब कोविड नहीं था, हाँ जी जब कोविड नहीं था तो हरियाणा विद्यालय शिक्षा बोर्ड जो है वो अपने एग्ज़ाम तीन या चार मार्च से जो है वो शुरू कर देता था। तो अब चार मार्च का शनिवार है, तो इसी वजह से हरियाणा विद्यालय शिक्षा बोर्ड चाहेगा कि वो तीन मार्च से जो है वो, हाँ जी तीन मार्च से आपके एग्ज़ाम शुरू कर दे, और तीन मार्च की चांसेस काफ़ी है, हाई है। बाकी एक या दो दिन आगे पीछे हो सकता है, शायद ये तीन के बजाय छः को हो जाए या फिर एक मार्च से ही शुरू हो जाए एग्ज़ाम। लेकिन आपके एग्ज़ाम जो है वो तीन मार्च की 99% प्रोबेबिलिटी है और उसी से होने के काफ़ी ज़्यादा चांसेस है। बाकी आपके मार्च के फर्स्ट वीक के अंदर हंड्रेड परसेंट चांसेस है कि आपके एग्ज़ाम जो है वो हरियाणा विद्यालय शिक्षा बोर्ड आपके शुरू कर देगा। अब बात करते हैं डेट शीट की, तो डेट शीट कब आएगी तो मैं आपको बता देता हूँ। हरियाणा विद्यालय शिक्षा बोर्ड जो है वो आपकी एक महीने पहले, हाँ जी पैंतीस से चालीस दिन पहले के जो है वो आपकी डेट शीट दे देता है। तो इस हिसाब से जो है वो आपकी डेट शीट जो है वो हरियाणा विद्यालय शिक्षा बोर्ड बीस जनवरी के बाद, यानी छब्बीस पच्चीस जनवरी के आसपास, हाँ जी पच्चीस छब्बीस जनवरी के आसपास जो है वो हरियाणा विद्यालय शिक्षा बोर्ड आपकी डेट शीट जो है वो जारी करेगा, क्योंकि वो तीस से पैंतीस दिन पहले हरियाणा विद्यालय शिक्षा बोर्ड आपकी डेट शीट जारी करता है। और मोस्ट प्रोबेबली चांस ये है कि जो आपकी डेट शीट है वो जनवरी के लास्ट वीक, हाँ जी जनवरी के आखिरी हफ्ते में आ जाए। बाकी अगर Haryana board चाहता है तो उसे थोड़ी सी पहले भी दे सकता है, क्योंकि सी बी एस ई की डेट शीट भी जो है वो आ चुकी है, हाँ जी, और सी बी एस ई के एग्ज़ाम भी पंद्रह फरवरी से है, तो Haryana board भी चाहेगा कि वो भी जल्दी से जल्दी अपने एग्ज़ाम कंप्लीट कर ले। तो मोस्ट प्रोबेबली चांस ये है कि Haryana board के एग्ज़ाम भी तीन मार्च से जो है वो शुरू हो जाएंगे।
तो आपके इन दोनों सवालों के जवाब I hope आप सभी को मिल गए होंगे। फिर भी अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप मेरे को कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। अगर आप भी जो है वो Haryana board की तैयारी कर रहे हो और आप जो है विचलित हैं कि परेशानी में है कि आप Haryana board की तैयारी किस प्रकार करें, तो मैंने ऑलरेडी एक वीडियो चैनल पर अपलोड कर दिया है, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगा कि पचास दिन में नब्बे परसेंट कैसे लेके आएँ। एक बार आप वो वीडियो ज़रूर देख लें, उससे आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलेगी। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो इसे लाइक करें और अपने सभी दोस्तों के साथ इस वीडियो को ज़रूर शेयर करते ताकि उनको भी जो है वो पता चल सके कि उनके एग्ज़ाम जो है वो कब से हैं। धन्यवाद।